हमें तो अपनों ने लूटा, हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। ये कहावत लालू प्रसाद यादव एवं उनके परिवार पर पूरी तरीके से चरितार्थ बैठ रही है। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लालू प्रसाद यादव के खिलाफ उनके खासम खास ने ही गवाही दी है और लालू प्रसाद यादव के खिलाफ 6 लोगों को, जिन 6 लोगों को सरकारी गवाह बनाया गया है, ये वो तमाम लोग हैं जिनको लालू प्रसाद यादव ने जमीन के बदले में नौकरी दिलवाई थी, ग्रुप डी में नौकरी दिलवाई थी। और ये 6 के 6 लोग जो हैं सीबीआई के सरकारी गवाह बन चुके हैं और सीबीआई का शिकंजा लगातार लालू परिवार पर कसता चला जा रहा है। और आने वाले 1 से 1.5 महीनों में लालू प्रसाद यादव ही नहीं बल्कि उनकी पत्नी राबड़ी देवी, बेटी मीसा भारती, रागिनी देवी, रागिनी यादव, हेमा यादव, दामाद विनीत यादव, Tejashwi Yadav समेत उनके जितने भी समधी, बेटी, दामाद, रिश्तेदार हैं, ये सब के सब जेल के शिकंजों के पीछे नजर आएंगे। और आपको बताते चले कि अब लालू प्रसाद यादव के पूरे परिवार का बेटी दामाद तक का जेल जाना तय माना जा रहा है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन सभी लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे। दरअसल लालू प्रसाद यादव पर संकट के बादल जो है छाते चले जा रहे हैं। एक तरफ जहां IRCTC घोटाले में जांच अब तेजी पकड़ चुकी है, वहीं लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में 6 लोगों को सरकारी गवाह बना लिया गया है। और सरकारी गवाह जो बनाया गया है ये वो तमाम लोग हैं जिनको भी जमीन के बदले में ग्रुप डी में यानी कि चपरासी लेवल की नौकरी दी गई थी। और ये सारे के सारे लोग सरकारी गवाह बनने को तैयार हो गए हैं। और सरकारी गवाह बनने से इन लोगों को ये फायदा होगा कि इन लोगों को जेल नहीं जाना पड़ेगा। अब लालू प्रसाद यादव एवं उनका पूरा परिवार जो है वो जेल जाएगा। सीबीआई के सूत्रों से जो जानकारी निकल के सामने आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा कि सीबीआई के रडार पर वो तमाम लोग आ गए हैं जिन पर आरोप है कि लालू प्रसाद यादव के रेल मंत्री रहते हुए जमीन देकर उन्होंने रेलवे में सरकारी नौकरी ली थी। इस मामले में पूर्व मध्य रेलवे के तहत दानापुर डिवीजन में काम करने वाले 6 कर्मचारियों को पूछताछ और जांच के लिए दिल्ली तलब किया गया है। इन कर्मचारियों की नौकरी ग्रुप डी के तहत है। इनमें 3 कर्मचारी पटना जंक्शन, एक बीटा, एक आरा जंक्शन और एक झाझा स्टेशन पर पोस्टेड है। दानापुर के डिविजनल personnel officer Saurabh Swarn DPO की तरफ से इस संबंध में 11 अगस्त को एक लेटर भी जारी कर दिया गया है, जिसे इन कर्मचारियों के डिपार्टमेंट हेड को भी भेज दिया गया है। वहीं आपको बताते चले कि ये 6 लोग जो कि अभी रेलवे में ग्रुप डी के पद पर कार्यरत हैं, इन सभी लोगों को दिल्ली हेडक्वार्टर सीबीआई हेडक्वार्टर बुलाया गया है और दिल्ली सीबीआई हेडक्वार्टर जाकर के ये लोग पूछताछ में सहयोग करेंगे और सरकारी गवाह बनने की तमाम प्रक्रिया जो है वो पूरी की जाएगी। इस रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं, इसलिए ध्यान से सुनना आपको बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लोगों तक पहुंचाने की कृपा जरूर कीजिएगा। वहीं आपको बताते चले कि 6 लोगों को एक दिन ही नहीं बुलाया गया है, बल्कि इन लोगों को जो बुलाया गया है 14 अगस्त से लेकर के, यानी कि कल से लेकर के 30 अगस्त के बीच में इन लोगों को 9:30 बजे बुलाया गया है, लेकिन अलग अलग दिन सभी को अलग अलग बुलाया गया है, एक साथ नहीं बुलाया गया है, सबको अलग अलग बुलाया गया है। वहीं आपको बताते चले कि अजय कुमार राय जिनको जमीन के बदले नौकरी दी गई, उनकी पोस्टिंग जो है पटना जंक्शन पर है। वहीं बिहटा स्टेशन पर अमित कुमार पोस्टेड है, वहीं आरा स्टेशन पर अमित कुमार राय पोस्टेड है, पटना जंक्शन पर अशोक कुमार राय पोस्टेड हैं और पटना जंक्शन पर ही हरिनाथ राय पोस्टेड है। वहीं झाझा स्टेशन पर सुमन कुमार राय पोस्टेड है। एक चीज़ जो आपको जानकारी हमने दी लेकिन आपने शायद ध्यान नहीं दिया होगा कि जिस लालू प्रसाद यादव को मुसलमान और यादव समीकरण का नेता कहा जाता है, जो लालू प्रसाद यादव अपने स्वजाति यादवों का मसीहा होने का दंभ भरते हैं, जरा आप इन नामों को सुनकर आपको आश्चर्य हो रहा होगा। आप फिर से एक बार नाम सुन लीजिए। इसमें नाम है अमित कुमार राय, अमित कुमार, अशोक कुमार राय, हरिनाथ राय, सुमन कुमार राय, ऐसे तमाम जो 6 के 6 नाम हैं ये सभी के सभी यादव जाति से आते हैं। तो जरा सोचने की बात है कि जो लालू प्रसाद यादव मुसलमान और यादव का मसीहा होने का दावा करता हो, वो लालू प्रसाद यादव ने अपने स्वजातीय को नौकरी देने के लिए उनसे जमीन लिखवाई। यानी कि ये व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार का भला चाहता था, ये न राज्य का भला चाहता था, न रेलवे का भला चाहता था और ना ही अपने जात का भला चाहता था। फिर भी बहुत सारे यादव समाज के लोग जो हैं वो लालू प्रसाद यादव के लिए मरने और मारने के लिए तैयार रहते हैं। तो इन लोगों को अगर बेवकूफ़ की श्रेणी में अगर रखा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि जो लालू प्रसाद यादव यादवों को ही नौकरी देने के नाम पर उससे अपना जमीन लिखवा लिया हो, वो सोचिए कि उसी के लिए यादव समाज के कुछ लोग जो हैं, जो बेवकूफ़ टाइप के लोग हैं, मूर्ख टाइप के जो लोग हैं, वो अभी भी लालू प्रसाद यादव के लिए मरने और मारने को तैयार रहते हैं। आपको बताते चले कि दरअसल लैंड फॉर जॉब मामले में सारे के सारे एविडेंस सीबीआई के हाथ आ चुके थे, लेकिन 6 लोगों को, जिन लोगों को रेलवे में नौकरी दी गई, उन लोगों को सरकारी गवाह इसलिए बनाया गया है ताकि लालू प्रसाद यादव और उनके वकील सजा की कोई काट न निकाल सके और इन लोगों का अब जेल जाना 100% तय माना जा रहा है। वहीं जिन लोगों को सरकारी गवाह बनाया जा रहा है उनको बोला गया है कि उनको आईडी प्रमाण पत्र, एजुकेशनल पेपर, पैन कार्ड और सरकारी प्रमाण पत्र जो भी है वो ले करके बुलाया गया है। और बताया जा रहा कि दरअसल इस मामले में सीबीआई की आर्थिक अपराध विंग की टीम जो है पूछताछ करेगी। इन्हें आर्थिक अपराध के डीआईजी के पास बुलाया गया है। वहीं आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव के सदस्यों के नाम पर जमीन और प्रॉपर्टी ट्रांसफर कराई गई। ये नौकरियां जो है मुंबई, जबलपुर, कोलकाता, जयपुर और हाजीपुर जोन में दी गई। लालू के परिवार ने Bihar में 1 लाख स्क्वायर फीट, कोई 1000 स्क्वायर फीट जमीन खरीदने के लिए ताजिंदगी काम करता है फिर भी वो नहीं खरीद पाता, लेकिन लालू प्रसाद यादव के ने Bihar में 1 लाख स्क्वायर फीट से ज़्यादा ज़मीन जो है सो महज 26 लाख रुपए में हासिल कर ली, जबकि 1000 स्क्वायर फीट ही ज़मीन अगर आप लेने जाएंगे तो हो सकता है कि आपको 26 लाख से ज़्यादा देना पड़ जाए। वहीं आपको बताते चले कि उस समय सर्कल रेट के अनुसार ज़मीन की कीमत करीब 4 करोड़ 39 लाख थी, जो कि अब बढ़ करके लगभग 10 गुना हो चुका है। वहीं सबसे बड़ी बात यह है कि इस मामले में चार्जशीट दाखिल हो चुकी है और अब सिर्फ और सिर्फ चार्ज फ्रेम होना बाकी है और इसकी सुनवाई भी जो है दिल्ली के राउंज एवेन्यू कोर्ट में होने वाली है। यानी कि अगस्त और सितंबर का महीना जो है वो लालू प्रसाद यादव के लिए बड़ा ही आप कह सकते हैं कि विकट समस्या वाला महीना आ चुका है, जिसमें IRCTC मामले में और लैंड फॉर जॉब मामले में, इन दोनों मामले में सुनवाई होनी है और सजा का अंदेशा ही नहीं जताया जा रहा, बल्कि इस बात की सीबीआई के सोर्सेज लगभग पुष्टि कर रहे हैं कि इन लोगों का अब 1 से 1.5 महीने में जेल जाना तय माना जा रहा है और ऐसे जेल जाएंगे कि इनका जल्दी बेल पर बाहर निकलना भी मुश्किल हो जाएगा। यानी कि इन लोगों को बेल मिलना भी काफ़ी मुश्किल होगा और 2024 का लोकसभा चुनाव हो या 2025 का विधानसभा चुनाव हो, ये लोग जेल में रह करके काटेंगे। वहीं आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव को सजा सुनाई गई थी, इसके बाद लालू प्रसाद यादव चुनाव तक नहीं लड़ सकते हैं। वहीं अब लालू प्रसाद यादव का ऐसी तैयारी सीबीआई की है कि लालू प्रसाद यादव ही नहीं बल्कि उनके परिवार के जो भी सदस्य हैं, चाहे वो Tejashwi Yadav हो, मीसा भारती हो, राबड़ी देवी हो, बेटी हेमा यादव हो, बेटी रागिनी यादव हो, दामाद विनीत यादव हो, ऐसे तमाम लोग कोई भी चुनाव लड़ने लायक नहीं रह जाए, इसकी तैयारी की जा रही है। अभी आपके स्क्रीन पर एक स्क्रीनशॉट चल रहा होगा जिसमें आप फिर से एक बार नाम पढ़ लीजिए कि अजय कुमार राय पिता दुर्गा प्रसाद राय, अमित कुमार पिता अर्जुन राय, अमित कुमार राय पिता कमलेश्वर राय, अशोक कुमार राय पिता ठाकुर प्रसाद राय, हरिनाथ राय पिता भगवती राय, सुमन कुमार पिता अर्जुन प्रसाद यादव। ये 6 के 6 लोग जो हैं ये यादव जाति से हैं और यादव समाज अपने आप को लालू प्रसाद यादव को मसीहा कहता है। और जरा सोचने की बात है कि अगर इस रिपोर्ट के बाद भी यादव समाज के उन बेवकूफ़ लोगों का अगर दिमाग अगर नहीं खुला जो अभी भी लालू प्रसाद यादव के लिए लड़ने और मरने के लिए तैयार रहते हैं, तो उनको आप जानवर की श्रेणी में रख सकते हैं। क्योंकि ये लोग कैसे आप मतलब ऐसा कहा जाए कि जो लोग किसी के लिए लड़ने मरने के लिए तैयार हो और उसी व्यक्ति को, उसी समाज के, उसी जात के किसी व्यक्ति को अगर नौकरी लेनी है तो लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे, लेकिन उन्होंने उससे जमीन के बदले में नौकरी दी, तो आप समझ सकते हैं। लेकिन यही लोग जो हैं वो जब वोट देने जाएंगे तो जात देख करके वोट देते हैं, लेकिन सिर्फ ये लोग नहीं जानते कि नेता किसी का नहीं होता है। नेता जो है वो किसी का नहीं होता है, वो सिर्फ सत्ता का होता है, पैसा का होता है। और लालू प्रसाद यादव के इस कारगुजारी के खुलने के बाद भी और सामने आने के बाद भी जो आदमी जातीयता करे उससे बड़ा बेवकूफ़ कोई हो नहीं सकता है। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या राय है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ये सभी लोगों तक पहुंचे और उस यादव समाज के कुछ व्यक्तियों की आंखें खुल सके जो अभी भी लालू प्रसाद यादव को अपना मसीहा मानते हैं। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.